हेलो फ्रेंड्स बेलकुम बैक टू माई निटिंग चैनल चलिए फ्रेंड्स यह मैं एक कार्डीगन बना रही हूं जिसका जो है यह नेक्स्ट पार्ट मैं अपलोड करूँगी बना करके पहले दिखाऊंगी इसमें क्या है इसमें जो है बैक साइड के गले का जो गले की कट करनी हमारे लिए इसलिए जरूरी है अगर हम बैक साइड की कटिंग बहुत सी जो है बहुत से लोग हैं जो बैक साइड के पोर्शन की कटिंग नहीं करते हैं ऐसे ही इसे रहने देते हैं मतलब कि कंदों को जोड के इन फंदों को ऐसे ही रहने देंगे लेकिन जब हम जोड ल जो है कार्डिगन पहनती हूँ बहुत अनकमपटेबल होता है जो कंदे होते हैं वो नीचे की तरफ जो है जैसे हमारे दवाब बनता है कंदों पे जुपते रहते हैं उस तरह से मुझे जो है अनकमपटेबल फील होता है तो इसलिए जो है मैं जो है हमेशा यहां पे जो है अ की कटिंग कर लेते हैं बैक साइड के गले की तो बैक साइड के गले की हम कटिंग कैसे करेंगे बो मैं आज आपको बताऊंगी और शोल्डर को जोड़ना कैसे आपस में दोनों साइड के पोर्शन को बो भी मैं आपको बताऊंगी तो सबसे पहले हमने कैसे बनाना है इसके गले की cutting जब हम करेंगे तो armhole से just जो है चार जा पांच सलान्या हम पहले इसके गले की cutting करेंगे उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा ओर बुन लेंगे तो हमारे armhole की cutting जो है complete हो जाएगी मतलब की length की पूरी हो जाएगी तो आपने देखना है अगर हमारे आगे वाले जो portion है दोनों side के हैं उनको आपने इस तरह से रखके देखना है कितनी हमारी यहां पे cutting है तो इतना सिर्फ इतना हमारा जो है यहां से और बनेगा सिर्फ इतना चार सलान्या मतलब की हमने और बनाने है cutting करने के बाद तो चली आईए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने क्योंकि मैंने फ्रांट साइड के 23 फंदे एक तरफ 23 फंदे दूसरी तरफ रखे हैं अब हमने 23 फंदे यहां पे बुन लिए देखे एक दो 3,4,5,6,7,8,9,10,11 11,22 और यह फंदा 1,23 23 फंदे हमने यहां पे बुन लिये हैं उल्टी साइड में हैं अब हमने यहां पे देखे इसके कटिंग स्टार्ट करने है कटिंग हम कैसे करेंगे 23 हम यहां पे रखे सारे फंदों को हम बंद कर देंगे देखेette इस तरह एक गिनना तो क्या है लास्ट में 23 फंदों को हम रखेंगे बाकी सारे फंदे बीच बे बंद कर देंगे हम इस तरह से लास्ट वाले 23 फंदों तक हम इस तरह से सारे फंदों को बीच में यहाँ पर बाइंड ओफ करेंगे अब देखिए फ्रेंट्स एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह एक फंदा अब बाकी बचे फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे 23 फंदे हमने एक तरफ रखे 23 हमने दूसरी तरफ अब इस तरफ जो है धागा हमारा इस तरफ है और आम होल की कटिंग की जो लेंथ हमारी आम होल की वो भी कम्प्लीट हो जाएगी आपने इस तरीके से बनाना दिखे यह हमारी एक सलाई कम्प्लीट हो गई अब दूसरी साइड में यहां से दिखे यह दिखे यह बीच वाले सारे फंदे हमारे जहां पर हमने घटा दिये आपने उठाने इतने नहीं है हमने बीच बीच में से फंदे उठाने हैं कियोंकि यह ज़दा फंदे हैं तो back side के हमें जो है 30 जा 32 फंदे हमारे जो हैं लगेंगे तो मैं बाद में बताओंगी आपको गला हमने जो आइट कैसे करना है सबसे पहले हम इसे बना लेते हैं इसके बाद देखिए हम चार सलाइचा इसकी बनाएंगे जो आप डिजाइन डाले हैं आप उसे कॉंटिन्यू कीजिएगा उपर भी इस तरह से तो एक तरफ चार सलाइया बनाने के बाद हमारी जो है आप देखिए फ्रेंट यहां पे हमने जस्ट चार सलाइया ही बनाई है इस तरह से दिखिए यह दो चेन बनी है हमारी तो चार सलाइया हमने बना ली है आप इसी तरीके से हमने इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमने कम्प्रीट करनी है उसमें भी हम 4 सलाइया बनाएंगे और जो हमारा डिजाइन चल रहा है वैसा ही चलेगा अब यहां से देखिए फिर से हम स्टार्ट करेंगे और चार सलाज़ा हम इस तरह बनाके कम्प्लीट करेंगे अपनी उसके बाद जो है शोल्डर जोडेंगे अब देखें फ्रेंट्स हमारे दोनों साइड का जो है यह इस तरह से बन गया है अब हमने इसमें जो है कंदे जोडने है कंदे हम सुई के साथ जोड़ेंगे तो इस तरह से रखेंगे देखें यह वाला जो हिस्सा है इसे हम इस साइड में लेके आएंगे ऐसे तो दोनों साइड हमारी जो है इस तरह से देखें सीधी हो गए सीधी हो गई और बटन पटी हमारी इस तरफ चलिए ये भी हमारा सीधा हिस्सा है और ये भी सीधी साइड है अब देखिए इसको हम जो है इस धागी को सुई में डालेंगे काट करके सुई में डाल लिया अब इसे जोड़ेंगे देखे ये जो हमारा उल्टा है देखे ये वाला उल्टा है और ये वाला भी उल्टा है ये वाली भी उल्टी साइड है और ये वाली भी हमारी उल्टी साइड है अब देखे जोड़ना कैसे है हमने इस उल्टे फंदे को हमने ऐसे लेना है सीधा और उतार लेना है स्टार्टिंग हम इस तरह से करेंगे और यह सीधा फंदा है इसे हम इस तरीके से लेंगे ऐसे ले लिया अब फिर से उल्टा फंदा हम उतारेंगे इस तरीके से और यह जो उतारा हुआ सीधा फंदा है उसे इस तरीके से लेंगे फिर इस फंदे को लेंगे और ऐसे फिर इसे लेंगे और ऐसे आसान तरीका जो है यह मैं बता रही हुँ आपको सोई के साथ हमकंदे कैसे जोड़ेंगे इस तरीके से ऐसे फिर इसे लिया और ऐसे फिर इसे लिया और इस तरीके से आप देख सकते हैं देखे इसमें जो है जो जो जॉइंट है उसका बिलकुल भी पता नहीं चलेगा कि कहां से हमने कंदों को जोड़ा हुआ है तो सेम इसी तरीके से दूसरी साइट भी जोड़ लेंगे फिर इसकी फाइनल लोप में आपको दिखाती हूँ अब देखिए फ्रेंट्स यहां पर एक चोटी सी बात में आपको और बताना चाहूंगी वो यह कि यह जो बटन पटी है इसे हमने जो है जो जॉइंट नहीं करेंगे क्योंकि यहां पर बटन पटी हमारे है नहीं तो इसे हम इसे इस तरह तरीके से ही यहां पर शोड़ देंगे चाहे तो आप इसे स्टिच होल्डर पर ले लिजिए इस तरह की आप इन ले लिजिए इन फंदों को आप इस तरह से इस पे लेके बंद करके इसे शोड़ सकते हैं जब हमारी जो बैक साइड की बटन पटी बनेंगी तब हम इन फंदों को जोड़ेंगे जब बनाएंगे इस तरीके इस देखे अब इसे यहीं पर छोड़ दीजिए जो हमारे फंदे यहां पर शोल्डर के बंद हुए हैं वो य यहां पर बंद का नहीं है बटन पटी के बंदों को हम नहीं शुएंगे इसे हम ऐसे ही रहने देंगे बाद में देखते हैं कि कहां पर हमारी बटन पटी जो आइट होती है कौन सी बटन पटी हमारी आगे जो है बुनी जाएगी क्योंकि आगे बटन पटी चलेगी बैक सा को भी देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही क्लीन तरीके से जो है यह इस तरह से देखिए यहां पर बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने ओर्टी स्लाइन यहां पर शोल्डर को जोड़ा है देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से जो है शोल्डर हमार ऐसे ही छोड़ेंगे ऐसे इस लाइक को दूसरी तरफ लियाएंगे अब यहां पर देखे इस तरह से हम इसे पकड़ेंगे और फिर उसी तरीके से जोड़ेंगे जैसे हमने दूसरी साइड का पोश्चन जो है जोड़ा है इस तरीके से एक फंदा उतारा और इसे उतारेंगे अब फिर इसे उतारेंगे ऐसे फिर जो उतारा हुआ फंदा इसे पकड़ के ऐसी फिर इसको लेंगे वह ऐसे इस तरीके से हमने दूसरी साइड का पोश्चिन भी जोड लेना है आप देखें फ्रेंट्स आप इसकी फाइनल लुक जो है देख सकते हैं अभी हमने पीशे की गली की जो कटिंग की है वहां से फंदे हम उठाएंगे उसमें से फंदे हमने घटाने हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा फंदे यहां से आ जाएंगे हमारे पास तो यहां पे मैं फेले फंदे उठाऊंगी फिर उसके बाद कैसे इसको बनाना है वो मैं आपको इस बटन पट्टी को कैसे यहां पे जोइंट करना है कैसे यहां तक आना है। वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी, अभी के लिए आप इतना बना लीजिए, फिर मिलती है इसकी नेक्स्ट वीडियो में गला, हमने जो बटन पटी है, उसको यहां से यहां तक हम कैसे लाएंगे, वो मैं आपको बताऊंगी, तो आपने देखा कितनी असानी से जो है यहां से हमारे बैक साइड के गले की कटिंग हुई है और चॉल्डर को हमने सुई के साथ कैसे बंद किया है यह मैंने आपको स्टेप बाई स्टेप बताया है उमीद करती हूँ आपको पसंद आएगा अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए फैंस शियर जरूर कीजिए अपने दोस्तों में और कमेंट बॉक्स में लेकर बताये आपको कैसी लगती है यह वीडियो तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थेंक यू थैंक यू वेरी मच्च